जैहिन दोस्तों इस वीडियो में current affairs से related questions देखेंगे जो आपके exam point to face से काफी important होगा जैसे BPC TRE 3.2 का exam होने वाला है उसमें भी 8 से 10 questions रहेगा current affair का फिर बिहार से चमता परिच्छा में current affairs से questions पूछे जाएंगे वहीं बात करें SSC बिहार SSC तो सभी के लिए important होगा यह चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला question क्या है हल्वा समारो किस घटने से संबन्दी थे अगर आपको video slow लगे तो आप 1.25 speed में या फिर 1.5 speed में करके भी देख सकते हैं सबसे पहला question है हल्वा समारो किस घटने से संबन्दी थे option देख लिए इसका क्या है सौतनतता दिबस समारो ठीक है वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं तो option B है बजट तयार करने की पर करिया रास्टे महिला दिबस गंतनतर समारो दिबस या फिर इन में से कोई नहीं तो इस question का सही answer हो जाएगा आपको option नमर B बजट तयार करने की पर करिया ठीक है अब हम लोग संसे से related कुछ facts देख लेते हैं जो आपकी एक्जाम में आने के चांसे से संसत आपको पता होगा नया संसत का भी उद्गाटन हो चुका है और पुराना संसत था दोनों से सवाल बनता है सबसे पहले हम लोग बात करते हैं नया संसत से तो इसका सेला नयास कब रखा गया था तो 10 दिसंबर 2020 को रखा गया था ये कोश्चन भी एक्जाम में पूछा जाता है और पूछा गया है तो इस पर ध्यान देजिएगा पुराना कब रखा गया था तो 12 फरबड़ी 1921 का याद रखेगा ये काफी इंपॉर्टन कोश्चन है केस्टी में पूछा जाता है वही पर निर्मान का बात करे तो 2022 से लेकर 233 साल लग जा तो इसको बात करे तो ौए उस समय आपको 83 लाग लगाता ठीक है। इन्फलेशन कितना ज़्यादा बढ़िया है इस पर ध्यान देजिए आप डिजाइनर का हम लोग बात करें तो यहां पर देखिए यहां पर जो आपको कोशन बनेगा यह आपको पूराना संसत भावन से पुछा जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा एड्मीन लूटियंस और हर्वर बेकर और नया का जो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा आपको बिमल पटे लिए भी याद रखेगा उद्गाटन के बारे हम बात करें तो 28 मई 2023 को इसको उद्गाटन किया गया नरेंदर मोदी जी के दोरा और इसका जो उद्गाटन हुआ था 18 जनवर 1927 को वा था ये कोशन नहीं वनेगा ये आपको पुछेगा अगर उद्गाटन से बनेगा उद्गाटन करता है नरेंदर मोदी थे यहां पे लाड इर भी नहा ये कोशन बन सकता है यहाद रिखेगा यहां से कोशन भी पूछ सकता है अगर हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट फैक्स देखें संसद भावन का तो आपसे पूछेगा लोग सभा का सीट कितना है तो 888 है राज्य सभा का 384 और दोनों को मिलाके 1272 है ठीक है याद रखेगा दोनों को मिलाके 1272 है यह कुशन आपसे पूछेगा जैसे नया संसद भावन का लोग सभा के सीट कितनी है तो 888 है राज्य सभा कितना है 384 है और वहीं पे बात करें पुराना लोग सभा का सीट का तो 543 और राज्य सभा का 250 था और आपसे इंपॉर्टेंट यह पे पूछता है अनुछेद के बात कितना है यहां पे 81 तो इसको याद रख सकते हैं अप सरला बोलके यह ट्रीक है यह सरला बोलके ट्रीक है सौ से संसद रौ से राज्य सभा लौ से लोग सभा ठीक है 79 89 81 81 यह कुशन बनता है चलिए नेक्स कोशन के और चलते हैं करपोडी ठाकर को देखिए काफी इंपॉर् इस हरियाना या इनमों से कोई नहीं इस कुशन का सही आंसर हो जाएगा बिहार ठीक है बिहार के पुर्व मुख्य मंतरी है काफे जादा इंपॉर्टेंट है अभी इसको अनौंस किया गया है पूरी ठाकर को आपको पता ही होगा कि भारत रतन देने का इसी लिए कॉशन का 22 मार्च 1912 होगा ठीक है और हां उसके बाद 1936 में इस से उरिसा अलग हो गया था और 2000 में और अगर आपनोंको बात करें 2000 में तो यहां पर बंगाई जारकंड अलग हो गया था 15 नूम्बर 2000 को समझ में आ रहा है आपको ai पटना है ऋच नियाले पटना है राजकिय वासा हिंदी है दूत्य राजकिय वासा अर्दु है झेहां पर जो ह機會 यहां पर जो है यह याद रखेगा यह पूश लेता एकजाम में राजके पतुप बैर, राजके परिची गौरिया है राजके पुस्प के बारे बात और रात जाहें यहुथ ने की ल मैंदा है परखंड की संक्या पूचे हैं पांसुचोशोगी संख्या पूचेए अबसे देटा महानगणों कि संख्या एक है जो की पढ़ान मंडल द्वी सद्नातमक है जो विधान सभा में सदस्री के संख्या कितना है आपको पता है दो सो ते तालिस है याद रखेगा इनपोर्टन है यह चारो बिधान पड़िसत में सत्रस्वी के संख्या 75 है, लोक सबा सत्रस्वी के संख्या 40 है ठीक है राज्य सबा सत्रस्वी के संख्या 16 है वही अगर हम लोग बात करें लोक सबा में अनुसूची जाती के लिए आरकषित सीटु के संख्या कितना है तो 6 है ये वाला important facts है अच्छा सरवाधिक 1 छेतरवाला जीला कौन है, विहार में तो यह पस्यमी पंचंपारन, नियुन्तम 1 छेतरवाला जीला कौन सा है, यह answer हो जाएगा, यह अच्छलिए सी भार है, ठीक है, यहाँ पर सही कर लिजे, सी भार हो जाएगा, सबसे अधीक 1 परतिसत वाला जीला खरवादिक अनुसूची जाती के अवादी काउंस है कहां पर है तु गया में है याद रखेगा अनुसूची जाती के बारे पूछ रहा है कि किस्ठगंज हो जाएगा बिहार के जन इतना तुटेली यही पूचेगा आपको इतना याद रखना है 10,000 करोर से लेकर मतब इतना याद रखेगा नillos काम बन जाएगा ठीक है, इतना करोर भिहार में महालाईग्यिं के संख्या यह है उसके बिहार में परश्रो के संख्या इतना चंसंक्या के दृष्टिक से सर्वादिक बड़ा जीला पठना है के दृष्टि से सरवादिक चोटा जीला कुन सा है सेखपूरा है पर यह कुछ इन प्रॉटिंट फैक्ट था बाकी जैसे मैं और सारे वीडियो लिखे आंगा तो उसमें कुछ कुछ important fact add करता रहूंगा ठीक है नेक्स्ट कोश्टन है कोश्टन नमर 3 बहुत जादा important question है एहुद्या राम मंदिर के निर्मान के मुख्य वास्तुकार कौन है राम सुतार चंद्रकांता सोमपुरा अरून योगी राज जगमोहन या फिर इन में से कोई नहीं इस पूछा जाने के पूरे पूरे चांसे से राम मंदिर के निर्मान के वास्तुकार कोन है तो चंद्रकांता सोमपुरा चलिए राम मंदिर से related कुछ important facts देख लेते हैं जो आपकी एक्जाम में आने के पूरे चांसे से राम की मूर्ति किस पत्थर की बनी है तो इसका अंसर हो जागा श्यामल पत्तर की राम मंदिर के निर्मान की सैली पर किया जा रहा है तो नागर सैली से याद रखेगा किया गया है राम मंदिर के निर्मान करने वाले ट्रस्ट समिधी का नाम क्या है कई बार ये भी पूछ लेते एक्जाम में श्री राम जनम हुंभी इर्थ छ पूचाई कितनी है तो इसका आंसर बजाएगा 4.24 यानि की 4 दिसमिन लगए 24 फिट पूचा है इसका सही आंसर बजाएगा ठीक है यहां पे हो जाएगा मुड्ति की सेली में बनाए गई है तो कृष्ण सेली में बनाएगी है अग्रण मंदिर का पूचेगा नागर्ण सेली मूड्ति का पूचेगा तो कृष्ण सेली और उद्गाटन कब हुआ था तो आप सभी को पता है 22 जनवरी दोजार 24 को नेंद्र मोदी जी के द्वारा राम मंदिर का उद्गाटन किया गया था कितना important question है बाकी और मैं discuss करूँगा जिससे वीडियो आगे बढ़ेगा Dr. B.R. Amidkar की 125 उची 125 feet उची परतिमा का उद्गाटन किस राज्ये में किया गया है काफी important question है याद रखेगा किसी ने किसी एक्जामें आपको देखने को मिलेगा option क्या है बिहार, राजस्तान, आंदर परदेश, उत्तर परदेश या फिर इन में से कोई नहीं याद रखेगा यहां से question आपको बनेगा ठीक है ठीक है गुजरात के बडोधरा के पास नर्मदा जीले में स्थीत सरदार सरुबर्बान से 3.5 km ने कि सारे 3 km नीचे के तरफ जाने से कितना important नहीं है यह सब डीचा 182 मीटर उंचा है इनके जनम दिवन के जनम दिवस के सुब अबसर पर चलिए नेक्स्ट कोशन है question नमर 5 question नमर 5 में है सोलवें वीत आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है काफी BBI कोश्चन है आप देख सकते हैं कोश्चन का लेबंद जो सारे important questions होगा ना उसी काम है collections लेक्या होंगा इस series में Dr. Arvind Pandhgadiyya रगुराम राजन उर्जीत पटेन सक्तिकान दास तो इसका सही answer हो जाएगा option नमर ए Dr. Arvind Pandhgadiyya याद रखिएगा अगर आपसे सोलवा का पुछा है पंदरवा का पुछेगा तो आपको बताना है N.K. Singh ठीक है ये भी question आपसे पूछ सकता है कि पंदरवा वितायों के अध्यक्ष कोने तो N.K. Singh है और सोलवा का पुछेगा तो अर्वीन पंगडिया है ठीक है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा चलिए next question के और चलते है नई दिशा निर्देश के नुशार कोचिन सेंटरों में कोचिन सेंटर जो है वहाँ पे नामंकन के लिए चातरों की नियुनता मायू क्या रखा गया है 14 साल 15 साल 16 साल इसका सही अंसर हो जाएगा 16 साल यानि कि 16 साल का अगर जो कोई नीचे स्टुडेंट है 16 से नीचे है तो वह पिर कोचिन सेंटर में अडिमिसन नहीं करा सकता है ऐसा सरकार के नहां निर्देश अभी भारित क्या गया आपको बस इतना या देखना है 16 साल क्वेशन नमर्ट सीवन सर्फिस्ट फीपा पुरुस खिलारी 2023 का पुरुषकार किस नहीं जीता है कि लियन एमापए टिस्टानो रोनाल्डो लियोनेल मेशी सुनील चेतरी या इन में से कुई नहीं तो इसको सही आंसर हो जाएगा लियोनेल मेशी काफी इंपॉर्टेंट मेशी अर्जेंटिना और किस्टानो रोनाल्डो तो पुर्टुगाल की है अभी यह आपको जो है सौदी अरब के लिए खेल रहे हैं और आप पर आपको पता है रस्या से कहलते है सुनेल चातरी का भी पता है आपको भारत से खेलते है चलिए नेक्स कोर्सन है भारत का सबस नावा सेवा अटल सेतू कहां पर है तो आप से भी पूछ सकता है तो आंसर बताना आपको महारास्ट में ठीक है महारास्ट का कैपिटल क्या है तो आप सभी को पता है मुम्बाई है महारास्ट का कैपिटल समझ मैं है अब देखिए कुछ और इंपोर्टेंट जैसे कि प्रधान मंत्री नहींद मोदी ने ठीक है प्रधान मंत्रे नहींद मोदी ने 12 जनवरी दोजार चोबिस को भारत के सबसे लंबे पूल अटल विहारी बाचपई यहां पे यह जाएगा के नाम पे नवा सेवा अटल सेतु का उदकाटन किया है समझ मैं कहां पे क्या है तो महाराष्ट में क्या है यह वियाद रखिएगा 12 जनवरी दोजार चोबिस को 21.8 किलो मेंटर लंबा यह पूल भारत का सबसे लंबा समुंदरी पूल है और मुंबई के लिए एक महतपून बुनियादी धाचा पड़ी होजना है समुंदर पर 16.5 क्य Metroid और जमीन पर 5.5 क्यमेटर लंबा खेल इंकया पूल है जो कि भारत में समुंदर और रूप से सबसे लंबा कूल है तो 12 January 1924 को किसके द्वारा क्या गया था नाइंद मोदी को कहां पर है तो आपको पता होगा मुंबई में एक और important question इस question का देखे answer आपको बताना है पी mistake के नए महा सची बनने के वाले पर्थम भारतिय कौन है रजनीश खंडा अरून चोप्रा इंदर्मनी पांडे या फिर महिस जोगान इस question का सही answer हो जाएगा इंदर्मनी पांडे आपको पता appointment से related काफी questions बनते है आपके exam में तो चलिए हम लोग देखते कुछ important और questions जो आपके exam में बनने के chances है यहाँ पर सबसे पहले अगर CBC का पुछेगा केंद्रिय सत्रत्ता आयोक्त इसका सही answer जाएगा पर्मीन कुमार सिर्वास्तव ठीक है यह उनीजबा है यह आपसे नहीं पुछेगा लेकिन आपसे नाम पुछेगा आपको बताना है पर्मीन कुमार सिर्वास्तव मुहीं बात करेगा CBI का निदेशक कोन है तो पर्मुन सूध बने है CBI का पर्मुन सूध माफीज़ेगा पर्मीन सूध बने है CBI का फिक है मुहीं बात करेगा आपको मुख्य सूचना आयोक त्याने की CIC का इसका सही answer जाएगा हीरालाल सामरिया आयबी का पुछेगा इंटेलिजेंस ब्योर का निदेशक कोन है तो तपन कुमार डे का रॉ का पुछेगा आपको रिशार्च एंड एनिलाइसिस विंग तिसका सही answer हो जाएगा रवी शिना एन आये का पुछेगा नेशनल जांच एजंसी तिसका answer हो जाएगा धिनकर आपको याद रखना है राहूल नवीन यहां से कोशन बचेगा आपको बता होगा राहूल गांधी के ओपर अभी जो है एडी लगा होगा अच्छे से तो आप ऐसे भी ट्रिक से याद रख सकती है कोई NCB का बात करेंगे नार्कोटिस कंट्रोल व्योरो का तो सत्य नरायन परदान कुछ और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं जैसे कि मालेज यहां पर SSB का हो जाएगा रश्मी शुकला ब्यस्प का पुछेगा तो निप्तीन अगरबाल ती आर पीफ का पुछेगा तो अनीज दियान सिंग वहीं पर CISF का पुछेगा तो नीना सिंग यह समू के SPG के तो आपको बताना आलोग शर्मा वहीं पर ITBP का पुछेगा तो अनीज दियाल सिंग याद रखेगा यह आतरीत परिभार दिया जाता है इसलिए यहां पर भी दो जागा नाम देखने होंगा CRPP का भी और ITBP का भी NCC का हो जाएगा गुरपीर पाल सिंग, ICG का हो जाएगा राकिस पाल, NDRF का हो जाएगा तूल कारवाल, RPF का हो जाएगा मनोज यादव, AR का हो जाएगा, Awesome Rifle का हो जाएगा आपको परदीप चंदरनायर, Home Guard का हो जाएगा विवेक श्रीबास्तव, यहां जो सबसे इंपोर्टेंट है एक आपको यह SSB का है, उसकी बाद आपको BSF का है, और यहां पे CSF का है, नीना सिंग, याद रखीगा नेक्स कोशन है, नेक्स कोशन जो आपसे पूच रहा है यहां पे, भारत की पहली सौर उर्जा से चलने वाली नाओ का संचालन किस नदी में किया जाएगा, यह मुना नदी, गंगा नदी, गोमती नदी, सर्यू नदी, इस कोशन का सही आंसर हो जाएगा, option नमर्डी, सर्य होगा, 22 जनवरी को, राम मंदीर का उधगाटन हुआ, आयोध्या में, और आयोध्या जो सहर है, वो किस नदी के किनारी इस्तित है, तो सर्यू नदी के किनारी इस्तित है, इसलिए कोशन काफी इंपोर्टेंट, याद रखीगा, ठीक है, चलिए, बाकि फैक्स तो हम लोग जो के Chief Justice of India भी रह चुके है, और आसाम से बिलोग करते हैं, इसलिए यहाँ पर इसको इनको असम वैवब सांती का, असम वैवब 2023 का रुस्तकार से समानित किया गया है, एक इंपोर्टेंट कोशन बनता है आपके एक्जाम में, आजकर मतलब आपको देखने को मिल सकता है, जैसे Ratan Tata को Australia का सरवच्च शूनागरिक समान, शूनागरिक समान से समानित किया गया है, कब किया गया है, 2023 में किसी किया गया है, Legendary Ratan Tata जी को किया गया है, इनको पदम भी पूशन कम मिला था 2008 में, पदम भूशन मिला था 2000 में, ठीक है उसके बाद ये इतना important नहीं है, और lifetime achievement ये मिला था 2020 में, ये दोनों आपको बहुत BVI आई है, याद रखेगा, असम का सरवच्चो सम्मान मिला था 2022 में, ठीक है, यहां से भी question बन सकता, थोड़ा साथ tough करे question, तो आपको पूशेगा, असम का सरवच्चो सम्मान किसको मिला है, तो रतन टाटा जी को 2022 का, वहीं पर आस्टेलिया का सरवच्चो नागरिक सम्मान 2023 में किसको मिला है, तो लेजेंडरी रतन टाटा सर को, अली, next question क्यो और के चलते है, आयोधिया जक्षन का ना ठीक है, इस राज्जे में आपको ऐसे भी कार्भी देखने को मिल सकता लिखावा, यूवा, महुतसब का अउजन क्या गया है, मेगाले, गुजराद, मारास्ट, असम, इसका जो सही अंसर हो जाएगा, option number D, सही अंसर हो जाएगा, असम का capital आपको पता है, क्या है, का ही, टीक मारना है, ठीक है, या असम, राज्य का ही, यहाँ पे आपको टीक मारना है, मेगाले का capital के, आपको शिलोंग है, और मेगाले में आपको पता होगा, गारु, जैनती, खासी जो पठार है, परवत है, उससे question पूछा जाता है, यहाँ पे आपको जाती भी मिल तो याद रखेगा इसे कोशन बनेगा खुजरात का गांधी नगरी है और महारास्ट का आपको पता ही होगा महारास्ट का भी हम लोग डिसकर्स कर चुके हैं बाकि किसी भी तरह का डाउट हो तो आप कॉमेंट करके पूछ सकते हैं किस किरकेट टीम ने वीजा हजारे ट्रॉफी का किताब बात यहां पर बात तर मिलाडू का कैस्व नहीं है दो ररास्ट को पता होगा उसके राजस्थान का कैपिटल का है यह आप कॉमेंट करके बताईये अच्छा तमिलّाडू का पता होगा एक फेमस जो नित्य है वो पूछा जाता है भरत नाटियम भरत नाटियम यह भी याद रखना है किस टीम ने पुरूस अंडर 19 नाटियम यह भारत पाकिस्तान श्रिलंका या फिर बंगलादेश इस कुशन का सही आंसर हो जाएगा बंगलादेश टीक है बंगलादेश ने अंडर 19 एसिया कप का किताब जीता है वहीं पर अगर हम लोग बात करेंगे 2023 का वर्ल्ड कप के बारे में 2023 का वर्ल्ड कप था वो क तो इसका अंसर हो जाएगा आपको इंडिया में आयोजन किया गया था है आपको वर्ल्ड कप 2023 का ठीक है चलिए यह कोशन भी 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 आई है 24.75 करोड में थरीदे जाने वाले IPL इत्यास के अब तक के सबसे महंगे खिलारी कौन बने यानि कि अब तक का सबसे महंगा IPL का क इसका सही अंसर जाएगा मिचेल स्टाक समझ मैं आस्ट्रेलिया के लिए खेलते हैं और इसको कितना में 24.75 करोड में खड़ीदा गया है किस के तरब से खेलेंगे तो KKR के तरब से खेलेंगे और अब तक का यह हिस्ट्री का सबसे महंगा खिलारी बने इसलिए कौशन इं मिस इंडिया 2000 मिस इंडिया USA 2023 का किताब किष्णी जीता है क्योंगे जो विजेता है वह भारती है अनिता खना नीले चौधरी मधुबाला राओ या फिर रिजुवल मैनी इस कोशन का सही अंसर हो जाएगा रिजुवल मैनी ठीक है बाकी ज्यादर डिसकस इसमें नहीं करना पुस्पभारती तो ऑप्सन नमर डी सही अंस हो जाएगा पुस्पभारती को प्या समान 2023 का किताब मिला है कुश्चन नमर 19 के वर चलते हैं सियाचीन में तैनात होने वाली पर्था महिला चिकेसा अधिकारी कौन बनी है बी बी आई इनपॉर्टिन कोश्चन है याद रख प्याद करने का अपको पता होगा जो सियाचीन है आपको सबसे उचा है मतलब बहुत उचा है तभी यहां का टेमपरेचर बहुत लो रहता है तो यहां पर लिखा हुआ है इनका नामे गीति का कॉल कभी-कभी नेटवर्क नहीं मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं उचा पो करना आपको और कुछ नहीं है किस उपनियास का उनके उपनियास मुझे पहचानों के लिए हिंदी वासाय का प्रुसकार मिला है ठीक है काफी अच्छा कोशन नहीं संजीब विनोत जोसी विजय शर्मा बासुविनाथ ज्या इनमें से कोई नहीं तीस कोशन का सही अंसर जा नहीं दो करने दो तो मैं पार टू लेक्या हूंगा और जो इंपोरटें कोस्टें से आप देखे होंगे कॉशन का लेवल काफी ज्यादहा इंपोर्टेंट है यह सारी कुशन अगर आप करती हैं एक्जाम में तो आपको यह सारी कुशन प्रेक्टिस करें तो आपको तो कॉमेंट करके बताईएगा और अगर आप चाहते हैं कि स्रीच कंटिनी हो तो इसको अच्छे से से शेयर किजिएगा लाइक किजिएगा और कॉमेंट करके बताईएगा थैंक्यू सो मच वाचिंग दिस वडियों गॉट बेसी ओल